दूसके कार चैसे किसी बी रिलेशनिशिप में लिए राष्ट को और राष्ट रहसे को साथे गोटनों को भी तो बहुत जल्दी आम उसरी लडाई को सौल नहीं मैंने में आपच्छ थाकूर अपास्नेशनिट्यौनिट्व मैं एक स्पिकर So let's start with this topic पहली चीज जो मैं आपको बोलूँगा अगर आप चाहते हैं कि आपका trust बना रहे जैसे कि business में customers के साथ trust बना रहता है अगर आप चाहते हैं कि वो trust आपके relationship में बना रहे तो जो भी आप promises करते हो उनको पूरा कीजिए चाहे अपने पापा से promise करते हो कि अगले संदे में घर आओंगा just complete that promise, fulfill that promise अगर आप करते हो अपने दोस से promise कि अगले महीने हम शिम्ला जाएंगे किसी टूर पे fulfill that promise अगर उस promise को पूरा करते हो कि अगर एक strong bond बनता है आपके बीच में what he said that I will do in the future वो सारी चीजे कीजिए या तो promise ना कीजिए अगर करना है तो वो सारी चीजे complete कीजिए जिनका भी आप promise कर रहे हो किसी से कि आद में वो करूंगा अगर आप अपने दोस से कोई promise करते हो और उसको पूरा करते हो तो उसके दिमाग में एक चीज जाएगी that he can trust on you अगर आप उससे कोई भी promise करते हो और पूरा करते हो तो वो आप भी trust कर सकता है ऐसा इसा भी relationship से होता है आप पे लोग तभी trust करेंगे जब आप अपने कियोगे promises पूरे करोगे उसके बाद भी 50% chance है कि आपके relationship बहुत स्मूधरी चलेंगे बहुत अच्छे से चलेंगे लेकिन next 50% depend करता है दूसरे condition के उपर और दूसरी condition है कि आपको पहले सुनना पड़ेगा और अगर आप लोगों में अंडर्स्टाइटी आप लोगों में अंदर ट्रॉस्ट है तो जुरूरी नहीं कोई तीसरा इंसान है वो आपके बीच में आके उनके आपके बारे में कुछ गलत नहीं बूलेगा या जिसके सार्वलोशन है उसके बारे में गलत नहीं बोलेगा जैसे family में किस relative ने अगर आपके बारे में आपके ममी पापा को कुछ बोला तो वो trust करेंगे उनके उपर थोड़ा बहुत they will trust them लेकिन अब दूसरा step है जो उन problems को दूर करता है जो उन condition में आ जाती है वो step है listen उन्होंने किसे से सुना है कि जिनने उनको बोला थोड़ी देर शांती से पैट के उनको सुनिये अगर आप उनको सुनोगे तो आपको ये चीज़ रियलाईज होगी कि क्या बोला है किसने बोला है क्यों बोला है और अगर आपको ये पता लगा तो आप justification दे सकते हो अपनी Otherwise आप भी सामने से argument करेंगे वो भी argument करेंगे और दुनिया में सिर्फ एक चीज़ आप नहीं जीद सकते वो है argument Argument आप कभी भी नहीं जीद सकते अगर आप चाहते हो आपका relationship पच्चा हो तो दोसे से करनी चाहिए पहली जितने भी promises आप करोगे किसी से भी ममी पापा भाई बहन दोस्त गर्फरेंड आपके बॉस किसी से भी जितने भी promises करोगे उन सभी promises को पूरा करो और दूसरी चीज़ अगर फिर भी कभी life में problem आ जाए गर शिशी में problems आ जाए तो सुनिये सामने वाले को समझने की कोशिश कीजिए कि वो क्या बोलना चाहता है अगर आप सामने वाले को नहीं सुनोगे तो argument बढ़ेगा यह तोनों स्टेप सुनने में बहुत इसी लग रहे हैं लेकिन और habits की तरह इनको बनाने में भी time लगता है यह promise मैं आप से करता हूँ आज कि अगर आप इन दोनों steps को अपने किसी भी relationship में अपनाते हो किसी भी relationship में तो आपकी relationship 95% chances हैं कि आपकी relationship में कोई problems नहीं आएंगी अगर आएंगी भी तो बहुत जल्दी आप उनको soft कर सकते हो So thank you, thanks a lot, please subscribe